Freckles, पिछले इतने टाइम से इतनी सारी क्वेरीज आई freckles को लेके कि मैम इस पे वीडियो बनाइए, इस पे वीडियो बनाइए, तो मैंने सोचा कि इंतज़ार ख़त्म करते हैं और freckles पे ही वीडियो लेके आते हैं। लेकिन उससे पहले मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी मुझे इतना सारा प्यार देने के लिए। Hello everyone, welcome to Upasana ki Duniya. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे हैं, सबकी लाइफ बहुत ज़्यादा अमेजिंग चल रही है। देखिए, मुझे किसी के बारे में नहीं पता कोई कैसा ट्रीटमेंट देता है मुझे, लेकिन अपने बारे में पता है कि मैं प्योरली कस्टमाइज मेडिसिन प्रोवाइड करती हूँ, जैसे पुराने टाइम में वैद्य करते थे, प्योरली शास्त्रोक्त प्रैक्टिस के हमारे शास्त्रों में जो चीज़ बताई गई, किस दिनचर्या पे, किस ऋतुचर्या पे, किस तरह से उसका काम होता है, किस चीज़ के साथ उसे खाना है। और मुझे ऐसा लगता है कि शायद मैं, ठीक है, कोई ऐसा हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, मुझे नहीं पता, बट अभी तक मेरी नॉलेज में नहीं है कि आयुर्वेदा में ऐसे डॉक्टर जो लाइव बैठ के अपने पेशेंट से बात करते हैं, उनकी बीमारी की जर्नी आपसे शेयर करते हैं और आपको बताते हैं कि इन्हें इतना आराम मिला है। और मैंने अपने करियर में बहुत सारी चैलेंजिंग बीमारियों पे काम करना स्टार्ट करा, आर्थराइटिस, मेलाज्मा, और अब मेरा जो नया रिसर्च है ज़ैंथेलास्मा, जब कोलेस्ट्रॉल के यहाँ पे वो इकट्ठे हो जाते हैं तो बहुत जल्दी उस पर भी मैं मेडिसिन लॉन्च करने वाली हूँ बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट के साथ। आज की वीडियो फ्रेकल के रिलेटेड है, लेकिन अगर आप मेरे पेशेंट की बातचीत को सुनना चाहते हो, आपको लगता है यार हम भी देखें कि ऐसा क्या होता है, तो यहाँ पे जो चैनल आ रहा है डॉक्टर upasana वोरा, एक बार आप ज़रूर जाके इसे देखिएगा, आपको भी कॉन्फिडेंस आएगा कि जो चीज़ें कहीं ठीक नहीं हुई मैम ने वो कर दिखाया। और हम चैलेंज करते हैं कि जो हमारे यहाँ से प्रॉब्लम एक बार आपकी ठीक हो जाती है तो वो दोबारा नहीं उभरती है, यानी कि आपकी झाइयाँ दोबारा नहीं आती हैं। freckles एक अलग तरह के brown spots जो आपकी स्किन पे यहाँ पे पनपना स्टार्ट हो जाते हैं, मेलानिन छोटे-छोटे स्पॉट्स में इकट्ठा होना स्टार्ट होता है। लेकिन आप सोचिए कि अगर वो स्पॉट्स लेज़र से ठीक हो जाते तो आलिया भट्ट के फेस पे बहुत सारे freckles हैं, करीना कपूर के फेस पे बहुत सारे हैं, वो क्यों इन्वेस्ट नहीं करते हैं? और मेरे यहाँ पे भी दिन में बहुत सारे पेशेंट आते हैं, बोलते हैं ट्रीटमेंट के लिए, लेकिन मैं क्या कहती हूँ कि 50-50% चांसेस हैं। अगर ऊपर के लेयर में ही अभी स्पॉट की फॉर्मेशन है, यानी कि वो फ्रैकल बने हैं, तो आप इजीली ख़त्म कर सकते हो मेडिसिन से। अगर डीप इन्वॉल्वमेंट है, यानी कि 6 के 6 लेयर इन्वॉल्व हैं, तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है freckles को ख़त्म करना, आप हल्का सा लाइट कर सकते हो। आज की जो रेमेडी है मैं वो इस तरह से आपको बताने वाली हूँ कि आप freckles को कंट्रोल कर सकते हो, लाइट कर सकते हो। ख़त्म करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, लेकिन आपके चेहरे पे और ना बढ़े। कई बार क्या होता है, यहाँ पे अजीब से आने लग जाते हैं, नोज पे आना शुरू होते हैं, बहुत ही ज़्यादा वर्स कंडीशन डेवलप नहीं होगी, आप उसे रिवर्स कर सकते हैं। सबसे पहले आपकी मॉर्निंग रूटीन स्टार्ट होगी, वो होगी आपके चेहरे धोने से। वहाँ पे आपको फेस वॉश का इस्तेमाल नहीं करना है, वहाँ पे आपको कच्चा दूध लेना है, कॉटन से अपने पूरे चेहरे को डेली क्लीन करना है कच्चे दूध के माध्यम से। इसमें कर्ड वगैरह किसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना। मिल्क यहाँ पे freckles में इसको रिड्यूस करने में, मेलानिन को ब्रेक करने में बहुत अच्छा वर्क करता है। तो सिंपल आपको मिल्क का इस्तेमाल करना है, यानी कि रॉ मिल्क। अब आज मैं आपको दो रेमेडीज बताने वाली हूँ जो जेन्युइनली इस पे काम करेंगे। ऐसे नहीं कि हम हवा में तीर मार दें और आप लोग पागलों की तरह करते रहो, नहीं, ना ही आपका टाइम हम वेस्ट होने देंगे, ना ही मैं अपना करूंगी। आपके टाइम की भी मेरे पास उतनी ही वैल्यू है जितनी मेरे पास अपने वक्त की है। तो स्टार्ट करते हैं राइस से। आपको क्या करना है, बहुत सिंपल रेमेडी है पर बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है freckles पे। आपको क्या करना है, इतने से चावल लेने हैं, तीन चार चम्मच आप चावल ले लीजिए। एक आलू मीडियम साइज का, यानी इतना सा आलू, उसको काट लीजिए। उसके बाद क्या करना है, एक ओपन पैन ले लीजिए, उसमें आपको चावल डालने हैं, आलू के पीसेस काट के डालने हैं और उसे बॉयल होने के लिए रख देना है। जैसे हम चावल पकाते हैं, धीरे धीरे करके चावल पकना शुरू होंगे, आलू बॉयल होता रहेगा और वो बहुत ही ज़्यादा, जैसे हम गला देते हैं ना सब्जी को, बिल्कुल पक जाती है, वैसे उस फॉर्म में बना लेना है। जब चावल पूरी तरह से पक गए, आलू पूरी तरह से हो गए, तो आप गैस को बंद करके उसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए और उसमें आप ऐड करिए एक टमाटर कट करके छोटे-छोटे पीसेस में और उसे ढक के रख दीजिए। तो जो वो स्टीम है ना, वो स्टीम उस टमाटर को भी सॉफ्ट कर देगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि जो आपने ये मिक्सचर बनाया, इसका आपको पेस्ट रेडी करना है। आप जो मिक्सचर बनाएंगे, एक बार पेस्ट बना के आप फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं वन वीक के लिए। वन वीक के बाद आप उसे दोबारा बना सकते हैं। इसमें ज़्यादा एफर्ट नहीं है कि आपको डेली डेली उस पेस्ट को बनाने की ज़रूरत नहीं है। आपने एक बार बनाया, आपका वही सेवन डेज यूज़ हो जाएगा। पोटैटो रिच इन स्टार्च, उसमें वो गुण है जो मेलानिन को तोड़ते हैं, ब्रेक करते हैं। राइस, ऐसी क्या चीज़ है राइस में कि जितने भी कोरियन लोग हैं उनकी स्किन इतनी ज़्यादा क्लियर होती है, ये आप लोग मुझे कमेंट्स में बताएंगे क्योंकि मैं बहुत बार बता चुकी हूँ राइस के बेनिफिट्स को। Tomato rich in vitamin A, rich in vitamin C. देसी भाषा में, बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं जाना जो आपके भी सर के ऊपर से निकल जाए और मेरे बताने में भी मजा ना आए। तो अब हमें स्किन के लिए यही चीज़ें चाहिए और तीनों चीज़ें हमारे पास आ गई। उसके बाद क्या करना है, डेली इस पैक को आपको अपने फेस पे लगाना है। मैं ये नहीं कह रही कि इमीडिएटली, बट हाँ एक महीना आप यूज़ करेंगे तो आपको इफेक्ट दिखने लगेगा। टैन तो इजीली निकल जाएगी, स्किन का कलर भी क्लियर होने लगेगा, पर जो आपके freckles हैं, वो brown spots हैं, वो धीरे धीरे करके लाइट होना शुरू होंगे। अगर बिल्कुल ऊपर के लेयर पे होंगे, नीचे होंगे तो थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बट और freckles ना हो। जैसे कई बार कहते हैं ना कि एक्सपोजर टू सनलाइट, उसमें जाने में भी हमारी स्किन में वो पॉल्यूटेंट के पार्टिकल्स इकट्ठा होके भी अजीब से स्पॉट्स बनाते हैं, तो वो सारी चीज़ें भी बेटर होना स्टार्ट हो जाएंगी अगर आप एक बार इस रेमेडी को स्टार्ट करते हैं।
इसके साथ आपकी डाइट में विटामिन ए होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसका मतलब ये नहीं है कि आप सप्लीमेंट उठा लीजिए, कि आप सिंपल विटामिन ए के नहीं, आप गाजर खाइए, आप ग्रीन वेजिटेबल लीजिए और स्किन को हाइड्रेट करना है। उसके लिए सबसे बेस्ट है कुकुम्बर। उसमें 95 टू 99% वाटर रिच होता है। आपको क्या करना है, कुकुम्बर को डेली अपनी डाइट में ऐड करना है। हमारी स्किन जो हेल्दी है और हेल्दी रखना और हेल्दी थी, तीनों चीज़ों में अंतर है। कई बार तो हम बताते हैं मेरी स्किन बहुत पहले हेल्दी थी, अब नहीं है, मेरी स्किन ना आगे बहुत हेल्दी होगी क्योंकि मैं केयर करूंगी या करूंगा, अब हेल्दी नहीं है। इन सारी चीज़ों में अंतर है। लेकिन आप अपनी स्किन को बहुत कांस्टेंट रख सकते हो बहुत बेसिक बेसिक रेमेडी से। और आप पहले कंटिन्यू करिए, then alternate day, then twice in a week, एक फॉलोअप में उसे रखना स्टार्ट करिए, जिससे आपका भी टाइम नहीं वेस्ट होगा। जब आपको रिजल्ट मिलने लगेगा तो आपको कॉन्फिडेंस आना स्टार्ट हो जाएगा कि यार कुछ तो अच्छा हो रहा है। लेकिन वो होगा तभी जब आप डिसिप्लिन मेंटेन करेंगे कि आप रेगुलर बेसिस पे उन रेमेडीज को फॉलो करेंगे। मेरी हमेशा कोशिश रही है कि ऐसी रेमेडीज आपके सामने लेके आऊं जो वाकई में आपको रिजल्ट दे। हवा में तीर नहीं मारना। मैंने दो तीन बार ये लाइन रिपीट करी है क्योंकि आज के टाइम में हर इंसान इन्फ्लुएंसर Home remedies बताना स्टार्ट कर रहा है। हर प्लेटफॉर्म पे 50-50 लोग हैं जो रेमेडीज बता रहे हैं और सेम रेमेडीज को रिपीट कर रहे हैं, लेकिन उन्हें नहीं पता कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। उनका मन कर रहा है विटामिन ई ऐड कर रहे हैं, कॉफ़ी पाउडर ऐड कर रहे हैं। मतलब यार इतना सारा मार्केट में ये ट्रेंड आ गया कि गूगल से सर्च किया best remedy for clear face, best remedy for pigmentation, और हम उसे ही बता रहे हैं और हम पागलों की तरह फॉलो कर रहे हैं। फेक चीज़ों से दूर रहिए, ऑथेंटिसिटी की तरफ चलिए। और उसके लिए यार आज के टाइम में ना रिव्यूज़ काफ़ी हैं। कई बार फेक रिव्यूज़ भी होते हैं, लेकिन एक इंसान पचास फेक रिव्यूज़ दिलवा सकता है, लेकिन हर जगह वो फेक रिव्यूज़ नहीं दिलवा सकता। And this is the only reason कि धीरे धीरे करके जो मेरे पेशेंट्स की जर्नी है वो एक पीक पे जा रही है। वहाँ से लोगों को पता चल रहा है कि ये चीज़ें भी ठीक हो सकती हैं। तो अगर आपके परिवार में कोई इंसान बहुत बीमार है, बहुत परेशान है, आप एक बार रेमेडीज़ फॉलो करके देखिए, आप प्रॉपर ट्रीटमेंट लेके देखिए, आपका कॉन्फिडेंस अपने आप ही बिल्डअप हो जाएगा। आप लोगों ने मुझे बहुत प्यार दिया और मेरी हमेशा कोशिश रही है कि उस प्यार को पूरी तरह से एक्सेप्ट करूं। और ये एक गिव एंड टेक प्रोसेस है, जितना प्यार आप मुझे दे रहे हैं मैं उससे दो गुना देने की कोशिश कर रही हूँ। आप लोगों ने upasana ki duniya को बहुत प्यार दिया है। तीस दिन तक इस रेमेडी को आपको फॉलो करना है। रेमेडी जब आपका मास्क जो आपने लगाया है वो पूरी तरह से सूख गया तो धीरे धीरे करके नॉर्मल पानी से स्क्रब की तरह इसे करके पानी से वॉश कर लेना है। किसी भी फेस वॉश का इस्तेमाल नहीं करना है, जो कि मैंने पहले भी आपको बताया है। Upasana ki duniya को बहुत सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।